Friends, I welcome all of you to Vishnu classes. आज हम जो है ctet और Pstet में जो civics के क्वेश्चंस आते हैं उसमें से पहला चैप्टर है diversity, उसके बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि diversity होता क्या है। Diversity को हम भिन्नता भी कहते हैं, जिसमें जो है जैसे हमारे पूरी कंट्री में, हमारे सोसाइटी में अलग-अलग धर्म, अलग-अलग जात के जो हैं लोग रहते हैं, वही जो है diversity कहा जाता है। आपने सुना भी होगा कि जो भारत है वो यूनिटी इन diversity है। That means कि यहाँ भारत में जो है अलग-अलग तरह के लोग जो हैं वो पाए जाते हैं, अलग-अलग कास्ट के, अलग-अलग रिलीजन के और अलग-अलग रेस के जो हैं लोग पाए जाते हैं। तो अगर हम बात करें कि हमारी जो नेचर है, जैसे हमारी नेचर में प्लांट्स पाए जाते हैं, डिफरेंट काइंड्स के ट्रीज़ पाए जाते हैं, पौधे पाए जाते हैं, फूल पाए जाते हैं, बर्ड्स पाए जाते हैं, एनिमल्स पाए जाते हैं, रेस है अलग, कल्चर है, कलर है, ये क्या है, ये अलग-अलग वैरायटी ऑफ थिंग्स हैं जो पाई जाती हैं। तो इसी तरीके से अगर हम diversity की बात करें तो हमारे जो इंडिया में अलग-अलग धर्म, जात और रिलीजन के लोग जो हैं, कास्ट के लोग, रेस के लोग रहते हैं। अब हम जानेंगे कि सोशल ग्रुप्स क्या होते हैं। वैसे जो है क्वेश्चन इसमें छोटा सा यही बन सकता है कि diversity क्या होती है। Diversity जो है वो डिफरेंसेस होते हैं जो कि रेस के, रिलीजन और कास्ट में पाए जाते हैं। सोशल ग्रुप्स क्या हैं, सोशल ग्रुप्स क्यों जो हैं बनते हैं, क्योंकि एक व्यक्ति जो है, एक ह्यूमन बीइंग जो है वो अकेला नहीं रह सकता, क्योंकि उसको जो है अपनी कई ज़रूरतों को पूरा करना है। तो इसीलिए जो है उसको किसी ना किसी पे डिपेंड रहना पड़ता है अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए। तो इसी तरीके से चाहे फैमिली हो गया, कम्युनिटी हो गया, नेशन हो गया, हमारा यूनिवर्स हो गया, ये क्या है, सोशल ग्रुप्स हैं, क्योंकि हमें इन सब से कुछ ना कुछ सीखने को मिलता है। सबसे पहले जो है हम अपने फैमिली से सीखते हैं, फिर धीरे धीरे अपनी सोसाइटी से, कम्युनिटी से, अपने नेशन से सीखते हैं। तो अलग-अलग फ्रेंड्स जो हैं पाए जाते हैं। फ्रेंड्स भी डिफरेंट हो सकते हैं, जैसे कि इसमें लिखा हुआ है can friends be different. Nothing stops people from different backgrounds from becoming friends. जैसे कि आप देखते हो कि एक क्लासरूम में जो है अलग-अलग जाति के बच्चे पढ़ते हैं, अलग-अलग कास्ट के, अलग-अलग रेस के, अलग-अलग रिलीजन के, तो इसी तरीके से अलग-अलग दोस्त होते हैं। इसीलिए R T E, R T E, R T E क्या है, राइट टू एजुकेशन एक्ट, जो कि 2009 में बना था और 2010 में जो है ये इम्प्लीमेंट किया गया था। इसने ये प्रोविज़न बनाई है कि जो पुअर बच्चे हैं, जैसे कि पुअर बैकग्राउंड से जो बच्चे हैं, उनको पब्लिक स्कूल्स में एडमिशन दी जा सके ताकि diversity जो है वो कम हो सके। क्या कहा जाता है कि जिनका बैकग्राउंड जो है अच्छा नहीं होता या गरीब, नीडी या गरीब हैं, वो उनके बच्चे नहीं पढ़ पाते। तो इसीलिए R T E education act जो है, राइट टू एजुकेशन एक्ट चलाया गया था 2009 में, जो कि इम्प्लीमेंट 2010 में किया गया था, ताकि सभी बच्चों को जो है उनकी बेसिक नीड क्या है, पढ़ाई जो है सभी को दी जा सके। इसीलिए जो है how do we explain diversity, diversity को हम कैसे जो एक्सप्लेन कर सकते हैं। मेन जो है लोग अपने लाइफ सिंपल लिविंग जीते हैं, नोमैडिक लाइफ, जैसे कि आसपास के काम वगैरह करते हैं। इन लेटर लेटर स्टेजेस जो है लोग एक दूसरे से कॉपरेट करने लगे और फिर धीरे धीरे जो है diversity बढ़ती गई।
जैसे जैसे जो है diversity बढ़ती गई वैसे वैसे जो है उनकी एक दूसरे पे इंटरडिपेंडेंस जो है वो बढ़ने लगी। Within a social group diverse types of activities are performed. आप देखते हो कि अगर कोई सोशल ग्रुप है तो उसमें अलग अलग तरह की एक्टिविटीज़ करवाई जाती हैं, ठीक है। अलग अलग स्किल्स, अलग अलग इंटरेस्ट जो हैं उनके पूरे किए जाते हैं, उनको एजुकेशन की दी जाती है ताकि हर एक बच्चे की जो है, हर एक व्यक्ति की जो है नीड वो फुलफ़िल हो सके। आप देखते हो कि हम एग्जांपल ले सकते हैं कि एक क्लासरूम में अगर फिफ्टी बच्चे हैं तो टीचर जो है ये देखता है कि सभी बच्चों को जो है समझ में आ आए। अगर कोई बच्चा ऐसा है जिसको समझ में नहीं आ रहा तो टीचर जो है उसे एक्स्ट्रा क्लास जो है उसकी लगाती है, एक्स्ट्रा क्लास में उसको समझाया जाता है ताकि बच्चा जो है वो सीख सके। तो ये इसी तरीके से ये भी एक तरह का सोशल ग्रुप है जिसमें अलग अलग एक्टिविटीज़ कराई जाती हैं, बच्चों की स्किल्स जो हैं, इंटरेस्ट और एजुकेशन पे जो है ज़्यादा काम किया जाता है। ये है क्या, एक तरह से ग्लोबलाइजेशन का पार्ट है। ग्लोबलाइजेशन क्या है कि पूरे ग्लोब, पूरे यूनिवर्स को एक ग्लोब माना जाता है जिसमें हर एक डाइवर्स डाइवर्स एरियाज़ के जो लोग हैं वो एक दूसरे पे इंटर डिपेंडेंट हैं। मैंने आपको पहले ही बताया कि जो हमारा इंडिया वो क्या है, यूनिटी इन diversity है। मीन्स कि अलग अलग लोग जो हैं, अलग अलग धर्म के लोग, अलग अलग जात के लोग जो हैं यहाँ पे रहते हैं, जो कि एक साथ रहते हैं, ठीक है। Indians joint hands hands against Firangi Sahibs to liberate the country. मतलब कि ब्रिटिश वगैरह से जो, जो है अपना पीछा छुड़ाने के लिए और स्वराज के लिए जो है इंडियंस सभी इकट्ठे हुए थे ताकि उनकी कंट्री जो है वो उससे लिबर्टी मिल सके। मीन्स की आज़ादी के लिए पंद्रह अगस्त नाइनटीन फोर्टी सेवन में जो हम आज़ाद हुए हैं, इसलिए हमारे सारे इंडियंस जो हैं वो इकट्ठे हुए थे। अलग अलग धर्म के लोग, अलग अलग जात के लोग और अलग अलग रेस के लोग जो हैं वो इकट्ठे हुए थे ताकि इन फिरंगियों से, उन ब्रिटिशर्स से जो है वो पीछा छुड़ा सके। पंडित जवाहरलाल नेहरू जी है जो है उनकी बुक है डिस्कवरी ऑफ इंडिया। तो ये क्वेश्चन बन सकता है कि पंडित जवाहरलाल नेहरू की बुक कौन सी है, डिस्कवरी ऑफ इंडिया, और इंडिया कैसा लैंड है, यूनिटी इन diversity, ऐसा क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। सो पंडित जवाहरलाल जवाहरलाल नेहरू जी ने जो बुक लिखी थी डिस्कवरी ऑफ इंडिया में, उस उसमें उन्होंने लिखा था कि इंडिया इंडियन जो है वो सभी इकट्ठे हुए सिर्फ इसलिए नहीं कि वो कुछ जो है किसी पे इम्पोज करना चाहते थे। क्यों इकट्ठे हुए? ताकि वो उनका डीपर इम्पैक्ट पड़े सभी पे और वो वो जो है उन्हें स्वराज मिल सके। मीन्स कि अपने नेशन की डेवलपमेंट के लिए वो जो है इकट्ठे हुए थे। नेक्स्ट अगर हम बात करें लद्दाख और केरला की, तो लद्दाख जो है सबसे कोल्डेस्ट डेजर्ट माना जाता है जम्मू एंड कश्मीर का। ये भी क्वेश्चन बन सकता है कि कौन सा कोल्डेस्ट डेजर्ट है जम्मू एंड कश्मीर का, जहाँ पे शीप जो है वो डोमेस्टिकेट की जाती है और बुद्धिज़्म मेन रिलीजन है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है और ये आ भी सकता है। पंडित जवाहरलाल नेहरू की बुक जो है इंपॉर्टेंट, ये क्वेश्चन बन सकती है, ठीक है। फिरंगी साहिब के अगेंस्ट जो है इंडियंस ने जो है मुहिम लगाई थी कि हमारे भारत को जो है वो आज़ाद किया जा सके, ये भी आ सकता है।
आगे हम देखें केरला जो है साउथ इंडिया में है, जो कि एक मल्टी रिलीजियस स्टेट है, जिसमें अलग अलग स्पीशीज़ और अलग अलग फिशेज़ जो हैं वो पाई जाती हैं, उसके लिए फ़ेमस है। तो diversity है, इसमें थोड़े बहुत ही क्वेश्चन बनते हैं, पाँच छः क्वेश्चंस मोस्टली बन सकते हैं इसमें से। सबसे पहला यही कि diversity होती क्या है, जिसमें अलग अलग रेस, अलग अलग रिलीजन और अलग अलग कास्ट, अलग अलग कम्युनिटी के लोग जो हैं वो इकट्ठे रहते हैं, ठीक है, जिसमें किसी भी तरीके का भेदभाव किसी के साथ नहीं किया जाता, सभी इक्वल रहते हैं, no discrimination on the basis of caste, colour, creed, यही जो है diversity कहलाता है। जैसे कि नेचर में हम बात कर सकते हैं कि यहाँ पे अलग प्लांट्स हैं, अलग ट्रीज़ हैं, फ्लावर्स हैं, बर्ड्स हैं, लेकिन हमें सबकी ज़रूरत है ना, तो इसी तरीके से यही जो है diversity होती है। तो आरटीई जो है ये भी क्वेश्चन बन सकता है आपको, आरटीई की फुल फॉर्म पूछी जा सकती है। ये पूछा जा सकता है कि आरटीई जो है कब इस्टेब्लिश हुआ था, 2010 में, वैसे जो है ये 2009 में बन गया था, ये क्वेश्चन बन सकता है इसमें। और जो है क्वेश्चन बन सकता है, मैंने आपको पहले ये जो तीन चार क्वेश्चन बता दिए थे कि पंडित जवाहरलाल नेहरू की बुक का क्वेश्चन बन सकता है। लद्दाख जो है कोल्ड डेजर्ट है, जम्मू एंड कश्मीर में पाया जाता है, जहाँ पे शीप जो है वो डोमेस्टिकेट की जाती है और बुद्धिज़्म ज़्यादा माना जाता है, ये क्वेश्चन बन सकता है। और केरला जो है वो साउथ इंडिया में पाया जाता है, जो कि एक मल्टी रिलीजियस स्टेट है, मीन्स कि इसमें जो है अलग अलग धर्म के लोग जो है, अलग अलग रिलीजन के लोग यहाँ पे रहते हैं और ये जो है मोस्टली स्पाइसेस और फिश के लिए जो है वो इम्पोर्टेंट है। तो ये जो है इसमें से सिर्फ इतने ही क्वेश्चंस बन रहे हैं diversity में। So hope you like this. Please like, subscribe and share this channel for more and more videos. If you have any query then you can ask anytime. Thank you.